गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी लोगों का the class EAD group में मैं आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका करंट अफेयर क्लास में, जो कि हमारा परीक्षा विशेष नाम से एक प्रोग्राम इसे नाम दिया गया और जिसके अंदर हम लोग 15 आपके लगभग लगभग आपके 15 एमसीक्यू जो कि टॉप आपके 10 पिछले 2-3 दिनों की जो खबरें होगी उससे जुड़े हुए क्वेश्चंस और साथ में प्रीवियस क्लासों के अंदर हमने जो क्वेश्चंस पढ़े होंगे उनके वन लाइनर, ठीक है, और साथ ही साथ आपका लास्ट में की फैक्ट, कुछ पिछले जो हम लोग क्लासों में पढ़ चुके होंगे उनसे जुड़े की फैक्ट, कुछ टॉपिक जो किसी भी मंथ का हो सकता है, अक्टूबर सितंबर आपका या अभी आपका वर्तमान समय पे नवंबर मंथ का, ठीक है। तो सभी का मैं स्वागत करता हूं और सभी लोग क्लास को लाइक भी कीजिएगा और जो भी स्टूडेंट अपने चैनल पर जुड़ता है आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हुए भी चलिएगा, जिससे कि आपको समय समय पर नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा और हर एक क्लासों का अपडेट आपके पास रहेगा। चलिएगा हम लोग क्वेश्चंस की ओर बढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने आ चुका है, यहां दिया गया who has become the first female Indian American vice president elected of the United State. संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली महिला भारतीय अमेरिकी उपराष्ट्रपति कौन बन गई? ठीक, तो ये कहानी तो हमने पहले 2-3 महीने पहले क्यों पढ़ा था, क्योंकि इनका ना, नाम हमने कहीं ना कहीं सुना था, क्योंकि हम लोग तब बात कर रहे थे कि उपराष्ट्रपति के तौर पर चुन यहाँ पर इलेक्शन लड़ने वाली पहली भारतीय मूल की जो महिला है तो उनका नाम क्या आपका? कमला हैरिस। बिल्कुल आपका सही आंसर आएगा, लेकिन याद रहे कि अभी तो बिल्कुल सही है, आने वाले छह महीने साल भर के अंदर आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। ठीक है, मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि यूएस के अंदर यानी कि अमेरिका के अंदर जो प्रेसिडेंट का टर्म्स होता है, कार्यकाल होता है उनका, तो कितने साल का होता है? ये होता है चार साल का। समझो वहां पर कितना होता है, चार साल का कार्यकाल होता है प्रेसिडेंट का, ये जरूर याद रखिएगा। ठीक है, और सबसे लंबे समय तक अगर कोई व्यक्ति वहां पर प्रेसिडेंट के तौर पर रहा तो वो थे आपके कौन? फ्रैंकलिन रूजवेल्ट। समझ लो फ्रैंकलिन रूजवेल्ट वहां पर सबसे लंबे समय तक, जहां तक मुझे ध्यान है कि तीन टर्म में वो क्या रहे वहां पर, तीन अलग अलग बार वहां पर प्रेसिडेंट रहे, जब द्वितीय विषय यानी 1932 से लगभग 45 के आसपास रहे वो। ठीक है, तो सबसे लंबे समय तक आपका कौन रहे हैं, तो वो रहे आपका कौन से? फ्रैंकलिन रूजवेल्ट। फ्रैंकलिन रूजवेल्ट का नाम आपने कहां पे सुना होगा? ये सुना था आपने यूएन के अंदर, यानी कि आपका जो विश्व भर की सबसे बड़ी एक संस्था है जो पूरे विश्व को कंट्रोल कर रही, रेगुलेट करने का जिसके पास जिम्मा है, तो वो किसके पास है आपका? यूनाइटेड नेशन के पास। और यूनाइटेड नेशन जो नाम दिया गया इसे, वो फ्रैंकलिन रूजवेल्ट के द्वारा ही ये नाम दिया गया था। आया समझ में? चलिएगा हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिएगा कुछ इसमें की फैक्ट के तौर पर कमला हैरिस ने संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली महिला उपाध्यक्ष चुनाव जीत कर बच्चा आप करके उपाध्यक्ष बनकर यहाँ पर क्या बना, इतिहास रच दिया। समझो, चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। यहाँ पर दिया गया which tennis player, क्या दिएगा आपका, which tennis player बच्चा आपका हैज the equal to आपका पेट आपका सैम्प्रास, ठीक है। किस टेनिस खिलाड़ी ने पीट सम्प्रास बच्चा के वर्ष के अंत में वर्ल्ड नंबर वन की रिकॉर्ड के बराबरी कर दी? तो ये किसका, किसने करी आपका यहाँ पर, तो नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच का नाम अपने टेनिस में, टेनिस स्टारों में से एक है नोवाक जोकोविच। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि नोवाक जोकोविच कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, तो आपने आंसर दिया सर ये सर्बिया को रिप्रेजेंट करते हैं। कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं? सर्बिया को रिप्रेजेंट करते हैं। यहां से क्वेश्चन आपका बनता है। चलिए आप लोगों से मैं कुछ यहां पर खेलों से संबंधित ट्रॉफी पूछूंगा, आप लोग कमेंट्स में आंसर देते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपका, अगर मैंने आपसे पूछा कि बच्चा वेलिंगटन ट्रॉफी किससे है, कमेंट्स बॉक्स में आंसर देंगे वेलिंगटन, ठीक है ना। वेलिंगटन ट्रॉफी किससे संबंधित है, तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में आंसर दीजिएगा, ठीक। अगर अभी नहीं पता है तो जब स्ट्रीमिंग समाप्त हो जाती है सर्च करके ढूंढिए, अपने नोट्स को चेक करिएगा, वहां पर बताएगा वेलिंगटन। दूसरा, अगर मैंने आपसे पूछा बच्चा थॉमस कप, आपने बताया कि सर थॉमस कप किस खेल से संबंधित है, ठीक है, थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है। आपसे पूछा मैंने उबेर कप कि उबेर कप किसे कम हो रहा है ना, उबेर कप कौन से खेल से संबंधित है, वेलिंगटन, थॉमस, उबेर कप। उसके बाद आएगा आपका यहां पर, तो यहां पर अगर मैं बात करूं आपका डेविस, समझो आपका डेविस कप किस खेल से संबंधित है, आपका आ गया एजरा कप। एजरा कप भी पूछा गया एग्जाम में, एजरा कप किससे संबंधित है आपका, ठीक है, समझ लो। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपका तो होपमैन, होपमैन कप किस खेल से संबंधित है। इन सभी के आंसर आप लोग कमेंट्स बॉक्स में देंगे। अगर नहीं पता, देखिएगा मैंने तो पढ़ा रखा, मैंने मैराथन के अंदर एक एक चीज बताई आप लोगों को, नॉर्मली वैसे भी आप लोगों को मैं कई बार बता देता हूं, ठीक है। Wellington, Thomas Cup, Uber Cup, Davis Cup, Ezra Cup और होपमैन कप, यदि इनमें से कोई भी मेरे एग्जाम में आता है तो मुझे आंसर पता होना चाहिए। तो ये रहा आपका आज का होमवर्क। नहीं पता तो एक अच्छे स्टूडेंट की ओर एक डेडिकेटेड, अब देखिएगा वो तो आपका, आपका सोचने समझने का नजरिया है कि मैं आप लोगों को हर बार कहता हूं कि कमेंट्स बॉक्स में इससे क्या होगा, आपकी प्रेजेंस का भी पता चल जाएगा कि आप क्लास में उपस्थित हो या आप ऑफलाइन बाद में देखते हो वीडियो, ठीक है। तो लेकिन कमेंट्स बॉक्स में आंसर देते रहिएगा, जिससे कि आप लोगों की एक उपस्थिति भी लग जाती है कि आप क्लास में रहते हो। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग यहां पर अगले क्वेश्चंस की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने।
समझ लो 9 नवंबर 2020 को किस शहर में 614 करोड़ रुपए की विकास परियोजना की शुरुआत करी? अमाउंट आपको थोड़ा सा ध्यान देना है पर 614 करोड़ रुपए के विकास परियोजना की शुरुआत करिए। प्रधानमंत्री Narendra Modi launch development project आपका कितना? 614 crore in which city of the November 9 नवंबर 2020 को, ठीक। तो ये शहर कौन सा है अपना? तो आपने बताया सर वाराणसी के अंदर। इसका राइट आंसर क्या आएगा? ए, वाराणसी के अंदर। नवंबर मंथ में अलग-अलग परियोजनाओं के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा 614 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट रखा गया अपने कहां पर? वाराणसी शहर के अंदर। समझो वाराणसी से क्या है, एमपी भी आपका मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहाँ है, तो यहाँ वाराणसी से ही है, ठीक। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। आपका क्वेश्चंस आपके सामने आ चुका है कि किस देश के संक्रमणकालीन सरकार ने विद्रोही समूह को जुबा शांति से समझौते पर हस्ताक्षर किया। यहां पर दिया गया which nation is the, यहां पर क्या है आपका transitional government sign in the Juba peace agreement with the आपका रेबल ग्रुप, ठीक है। तो कौन से देश ने करा अभी आपका, तो यहां पर राइट आंसर क्या आएगा आपका सी, क्योंकि सूडान की कैपिटल है आपका क्या रही, जुबा सूडान की कैपिटल भी है। और ये सूडान कौन से कॉन्टिनेंट में आता है आपका, तो आपने बताया सर ये अफ्रीका के अंदर आता है। किसमें आता है आपका? अफ्रीका में। देखिएगा अफ्रीका के बारे में यहां पर देखिए कुछ भी चीज अगर मैं होता हूं तो मैं आप लोगों को हमेशा से चीजों को मैप के अकॉर्डिंग ही समझा, समझा पाता हूं, ठीक है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट कुछ इस तरह से देखने को मिलता है आपको, है ना, कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा, जैसे आपका लगभग लगभग इंडिया दिखता है वैसे ही आपको अफ्रीका भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरह से देखने को मिलता है आपको अफ्रीका। अब आपसे पूछा गया यहां पर अफ्रीका का नाम आया तो आप लोगों को क्या क्वेश्चन पूछ सकता है कि विश्व भर में सबसे ज्यादा कंट्रियां कौन से कॉन्टिनेंट में। हमारे पूरी पृथ्वी को समझने के लिए, समझो आपका उसको स्टडी करने के लिए, अध्ययन करने के लिए पूरी की पूरी होल पृथ्वी को हमने क्या कर दिया, सात भागों में डिवाइड कर दिया और उन सात भागों को महाद्वीप या आप क्या कह सकते हो, कॉन्टिनेंट कह सकते हो, ठीक है। उन कॉन्टिनेंट में सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट आता है आपका एशिया और उसके बाद दूसरे नंबर का है आपका अफ्रीका। तो ये कौन सा है आपका अफ्रीका महाद्वीप, ये कौन सा आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट, जिसे क्या कहेंगे अफ्रीका महाद्वीप। यहां से एग्जामिनर क्या क्वेश्चन पूछता है कि विश्व भर में सबसे ज्यादा कंट्रियां कौन से कॉन्टिनेंट में है, तो वो है आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट, जहां पर कितनी आपकी टोटल आपका चौवन कंट्री है। पहला क्वेश्चन यही पूछा जाएगा। इस कॉन्टिनेंट के अंदर आपका विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट आपको क्या दिख जाएगा, सहारा मरुस्थल। कौन सा मरुस्थल हमारा यहां पर, तो यहां पर आपको देखने को मिलता है सहारा मरुस्थल। क्यों बता रहा हूं आपको, कई बार ऐसा नहीं पूछता सबसे बड़ा का कौन सा है, ये पूछ लेता है कि सहारा डेजर्ट कौन से कॉन्टिनेंट में, तो आपने आंसर दिया सर कहां पर है, ये अफ्रीका महाद्वीप के अंदर स्थित है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपका, ठीक है। उसके बाद मैंने आप लोगों को यहां पर क्या बताया, इसे डार्क कॉन्टिनेंट भी कहते हैं, इसे डार्क कॉन्टिनेंट या काला महाद्वीप भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा आपका, डार्क कॉन्टिनेंट या काला महाद्वीप, क्योंकि सहारा डेजर्ट भी यहां पर है। उसके बाद आपको काला हजारी, कालाहारी दिखेगा, उसके बाद आपको यहां पर कांगो बेसिन दिखेगा। तो यहां पर लगभग लगभग सबसे ज्यादा क्षेत्र में क्या है आपका, ये डेजर्ट फैले हुए हैं, जिस कारण से इसे डार्क कॉन्टिनेंट भी कहते हैं। और यहां पर क्या आपका प्रोडक्शन बहुत कम है, मॉइस्चर कम होगा तो यहां पर क्या होगा, एग्रीकल्चर की इश्यू रहेगा, जिस कारण से यहां पर आपका सोमालिया, जिबूती, इरिट्रिया, इथोपिया, इन कंट्रियों में बहुत ज्यादा भुखमरी है, जिस कारण से इसे क्या कहा जाता है आपका, तो यहां पर इसे काला महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट, ठीक है। उसके बाद क्या याद रखना आप लोगों को, मैंने आपको बताया था इको, इको याद आ रहा आपको। देखो करंट में क्या क्वेश्चंस पूछ सकता है, इसका फायदा आपने SSC जेई में देखा होगा। अगर करंट अफेयर में आपको पढ़ा रहा था तो उससे जुड़े हुए कॉन्टिनेंट से चीजें भी याद दिला रहा था। अगर पॉलिटी आता है तो पॉलिटी समझा देता हूं, अगर जनरल साइंस का आता है तो करंट अफेयर में जनरल साइंस का भी समझा देता हूं, ठीक है। करंट पढ़ना ही आपका, करंट के साथ साथ आपका जीएस भी, स्टैटिक जीएस वाला पोर्शन भी मैंने आप लोगों को कराया था, जिसका बेनिफिट आपको आने वाले एग्जामों में देखने को मिलता है, ठीक है। और मेरा पढ़ाने का तरीका भी यही है, इसे मैं बदल नहीं सकता हूं, क्योंकि जैसे मैं खुद स्टडी करता हूं वैसे आप लोगों को भी पढ़ाता हूं, ठीक है। अब इको को ध्यान होगा आपको, यहीं पर इस कॉन्टिनेंट के अंदर लगभग लगभग इस क्षेत्र में जो आठ कंट्रियां हैं उन्होंने क्या कहा, हमारी क्या रहेगी, एक कॉमन करेंसी रहेगी, जिसका नाम क्या होगा, इको होगा। आ गया समझ में। और उसके बाद और क्या बता सकता हूं मैं यहां पर आपको, यहां जैसे कि आपका बाकी तो आपको पता है, इस छोर पर आपको क्या देखने को मिल जाता है, यूरोप मिल जाता है, ठीक है। और इस वाले छोर पे हमें देखने को मिलता है कौन सा, ये पूरा का पूरा पोर्शन हमारा क्या है, एशिया कॉन्टिनेंट का, ये एशिया हो गया, ठीक है। इस तरह से देखा मैप में देखेगा, यहां देखे, थोड़ा मैं इंक चेंज कर लेता हूं बच्चा, ठीक है। यहां देखेगा, इस छोर पे देखेगा, इधर ये पूरा पोर्शन है ना, ये ये वाला पूरा का पूरा हिस्सा क्या आपका मेडिटेरियन सी का, भूमध्य सागर का, ठीक है। और जस्ट यहां पर नीचे की ओर आएंगे तो यहां हमें क्या दिख जाएगा आपका, रेड सी दिख जाएगा। और ये वाला पोर्शन क्या हमारा, ये है गल्फ ऑफ अदन का। यहां आप लोगों को पता है कि यहां क्या है इनके बीच में स्वेज कैनाल, ये क्या आपका स्वेज कैनाल जो कि विश्व की सबसे लंबी नहर है, भूमध्य सागर को रेड सागर, रेड सी से जोड़ रहा है, ठीक है, जो भूमध्य सागर को रेड सी से जोड़ रहा है। उसके बाद आपका यहां देखेगा, यहां भी एक आपका स्टेट आती है जल संधि मंडल जो गल्फ ऑफ अदन को रेड सी से जोड़ता है और एशिया को अलग करता है। उसके बाद यहां देखिएगा, यहां आपका क्या आता है, मेडिटेरियन सी का द्वार भी कहते हैं या गेटवे ऑफ मेडिटेरियन सी, यानी कि जिब्राल्टर। और जिब्राल्टर आपका स्पेन और मोरक्को को अलग कर रहा है, यानी कि यूरोप और अफ्रीका कॉन्टिनेंट को अलग कर रहा है। इस पोर्शन से आपको एक एक क्वेश्चन जितने भी बताए मैंने, सारे के सारे एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस है, इसीलिए वही चीज आपको रटवा रहा हूं, ठीक है। उसके बाद यहां की बात करते हैं हम लोग, तो यहां भी आपको एक क्या दिख जाता है, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप, जिसे आप लोग क्या कहते हो, मेडागास्कर कहते हैं। क्या कहा जाता है बच्चे इसे, मेडागास्कर। और मेडागास्कर और अफ्रीका के बीच में जो स्टेट है उसे हम लोग मोजाम्बिक स्टेट कहते हैं। उसे क्या कहते हैं हम लोग, मोजाम्बिक स्टेट के नाम से जानते हैं। और यहां देखिएगा इस छोर पर अफ्रीका कॉन्टिनेंट के यहां पर एक सबसे चर्चित विंड चलती है, करंट चलती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, डॉक्टर, डॉक्टरी विंड्स भी कहते हैं, यानी कि हरमटन। हरमटन को क्या कहा जाता है, डॉक्टरी हवाएं भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये इस डेजर्ट में हल्की फुल्की बारिश की फुहारें करता है, जिस कारण से वहां पर क्या हो जाती है, थोड़ा बहुत नमी आ जाती है, जिस कारण से इसे क्या कहते हैं, डॉक्टरी हवा भी कहते हैं। ये पूरा का पूरा क्षेत्र आपका कौन सा है, तो इसे हम लोग जानते हैं गिनी, समझो गल्फ ऑफ गिनी या गिनी की खाड़ी। और याद रखना विश्व भर में सबसे ज्यादा कोको उत्पादन भी यहीं पर होता है। वही कोको जिससे आप लोग क्या बनाते हो, चॉकलेट बनाते हो, उसी कोको की मैं बात कर रहा हूं। विश्व भर में सबसे ज्यादा अगर कोको उत्पादन होता है तो इसी क्षेत्र में होता है, यहाँ पर गिनी की खाड़ी या घाना के तट पर। समझो घाना जिसे गोल्ड कोस्ट के नाम से जानते थे, वर्तमान समय पर घाना के नाम से। तो इसी तट पर विश्व का सबसे ज्यादा कोको उत्पादन करने वाला क्षेत्र भी यही है, ठीक है। आप लोगों को कुछ रटना नहीं है, जितनी चीजें मैंने बताई मैप बनाएगा, बस सर ने जो चीज बताई वो हम लोगों को समझना है। रट देखो मैंने कोई भी चीज कभी रटता नहीं हूं और ना आपको रटने के लिए बोलता हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकली समझने के लिए बोलता हूं, क्योंकि आपने देखा होगा आप चाहे कहीं भी जाइएगा एक या दो बार में आप लोगों को वो शहर, वो रास्ता वो याद हो जाता है। जिस शहर में आप लोग घर से निकलकर अगर बाहर जा रहे हो तो आपको रास्ता याद हो जाता है। उसी तरह से मैप के अकॉर्डिंग अगर बार बार रिवीजन करोगे तो वो चीज है, ठीक है। बस इसके बाद धीरे धीरे ऑरली बहुत सारी चीज आपको समझ में आने लगेगी। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। यहां पर दिया गया आईपीएल 2020 के फाइनल में कौन सी दो टीमें एक दूसरे से भिड़ेंगी। आगे आने वाले समय पर यह क्वेश्चंस चेंज हो जाएगा कि फाइनल विनर कौन रहेगा, और आपका, ठीक है, तो याद रखिएगा कौन सी वीडियो आपका, मुझे नहीं पता है मैच कब होने वाला फाइनल, हो सकता है कल हो गया हो, तो मैं आपको थोड़ा लेट बता रहा हूं, ठीक है, ये नहीं पता मुझे कि ये फाइनल मैच कब होगा आईपीएल का, अगर हो गया होगा तो आप लोग ज्यादा अपडेट होंगे, चलेगा। तो वो दो टीमें जो फाइनल में गई है वो आपका कौन सी है, मुंबई और दिल्ली कैपिटल। बहुत बढ़िया, तो मुंबई, इस मुंबई फिर से आपका और दिल्ली कैपिटल यहां पर पहली बार गया है, दूसरी बार, ठीक है, क्या आपका फाइनल में पहुंचा होगा, ठीक। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर कि भारत का पहला सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति परियोजना किस राज्य में शुरू की गई? नागालैंड, मणिपुर, असम, अरुणाचल प्रदेश। तो इसका राइट आंसर क्या दिया आपने सर? अरुणाचल प्रदेश। आपने क्या कहा कि सर अरुणाचल प्रदेश में शुरू किया गया। अगर अरुणाचल प्रदेश में शुरू किया गया, ठीक, तो अरुणाचल प्रदेश का नाम आया यहां पर। मैं आप लोगों से यह पूछना चाहूंगा, अरुणाचल प्रदेश कितने देशों के साथ सीमा साझा, साझा करता है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश कितने देशों के साथ अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाता है। देखिएगा आप लोग, आप लोगों को कई बार बताया मैप के अकॉर्डिंग इस तरह से देखने को बताया ना, हमारा अरुणाचल प्रदेश इस तरह से दिख जाता है ना, कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है हमें, कौन सा, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, कुछ इस तरह से मैप में आपको देखने को मिलेगा। मैंने आपसे कहा कि ये पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा, देखिए यहां से क्या-क्या क्वेश्चन बनता है आपका, तो क्षेत्रफल में कौन सा होगा आपका, क्षेत्रफल में एरिया के अकॉर्डिंग पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा स्टेट, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा हमारा, तो ये अरुणाचल प्रदेश है। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपका जन घनत्व की, जन घनत्व समझते हो आप लोग, पॉपुलेशन डेंसिटी, जन घनत्व पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे कम किसकी है, तो इसी राज्य के 2011 की जनगणना के अनुसार पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे कम है तो वो अरुणाचल प्रदेश की है। किसकी है? अरुणाचल प्रदेश का ही सबसे कम जनघनत्व है। उसके बाद यहां पर क्या मिलेगा आपको देखने के लिए, आपको मैंने पूछा कि अंतरराष्ट्रीय सीमा, तो अंतरराष्ट्रीय सीमा इस साइड से आपको भूटान, इस तरफ आपको चाइना, तिब्बत और इस तरफ आपको क्या दिख जाता है, म्यांमार। तीन देशों के साथ अंतरराष्ट्रीय सीमा बना रहा है और अन्य राज्य जैसे आपका असम और नागालैंड के साथ सीमा साझा कर रहा है, भारत के दो राज्यों के साथ सीमा साझा कर रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको याद होगा 2019 में यहां पर अमेरिकी राजदूत एक त्योहार के अंदर गए थे, जो वहां पर एक ट्रेडिशनल त्योहार है, समझो बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ, तो उस पर जाने के बाद चीन ने आपत्ति जताई थी। चीन बचा नेफा के युद्ध के बाद भी कई क्षेत्र को अपना मानता है, कहां पर, अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो वो कौन सा आपका? तमांग, याद रखेगा तमांग उत्सव, ये बहुत बार पूछा जाता है। तमांग उत्सव भारत के कौन से राज्य में मनाया जाता है, या तमांग मठ कहां पर है, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, तो अपने अरुणाचल प्रदेश के अंदर ही स्थित है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद मैंने आपको कल भी बताया था नाम दफा के बारे में, तो नाम दफा हमारे कहां पर है, ये भी अरुणाचल प्रदेश के अंदर। नाम दफा क्या है आपका? नाम दफा एक क्या है आपका सबसे ऊंचा टाइगर रिजर्व है एशिया और भारत का, जिस कारण से एग्जाम में पूछा जाता है कि नाम दफा टाइगर रिजर्व कहां पर है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर। बोमडिला, यहां पर बोमडिला आपको क्या दिखेगा, पास दिखेगा, वो भी इसी तरफ आपका, ठीक है। तो ये तीन चीज चार चीज आपको याद रखते हुए चलना है। चलेगा पेमा खांडू, सीएम पेमा खांडू, और अगर गवर्नर की बात करेंगे तो बीडी बख्शी यहां पर क्या आपके वर्तमान समय पर ब्रिगेडर, समझ लो, तो वर्तमान समय पर गवर्नर हैं। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। उस तूफान का नाम बताइए जो हाल ही में ग्वाटेमाला में आया था। ग्वाटेमाला यानी कि मैक्सिको और ग्वाटेमाला आपका लगभग लगभग एक दूसरे से जुड़े हुए, ठीक है। तो ये ग्वाटेमाला में आया, उसका नाम क्या था आपका, तो रिसेंटली जो आया आपका एटा, रिसेंटली ग्वाटेमाला, ठीक। अब आपको ये भी बताना पड़ेगा कि सर ये ग्वाटेमाला है कहां पर, कुछ इस तरह का मैप देखिएगा, मैप के अकॉर्डिंग ही चीजें याद रहती है ना, तो मैं आपको मैप से ही समझा देता हूं। अगर आप मैप देखोगे नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट का कुछ इस तरह से दिखता है, कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा आपको। देखिएगा इस तरफ नीचे की छोर में आपको यहां दिखता है मैक्सिको, ठीक है। इधर क्या दिखता है आपको, इधर गल्फ ऑफ मैक्सिको दिखता है, विश्व का सबसे गहरा, ठीक। और इस छोर पर आपको दिखता है कैरिबियन सी। तो इसी लोकेशन पर आपको क्या दिखेगा, ग्वाटेमाला, ठीक है। ग्वाटेमाला आपको दिखता है, जहां पर 2019 में विश्व पुस्तक मेले का आयोजन भी हुआ और भारत क्या था उसमें मुख्य अतिथि था। 2019 में विश्व पुस्तक मेले का आयोजन किसने करा, इसी ने किया था आपका ग्वाटेमाला ने, ठीक है ना। और ये नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप के अंदर है, जहां पर उत्तर आपको अमेरिका दिखता है, जहां पर आपको कनाडा दिखता है, मैक्सिको दिख रहा है आपको, पनामा दिख रहा है आप लोगों को। तो ये याद रखिएगा आपका, यानी कि यहां पर राइट आंसर क्या बनता है हमारा, एटा के बारे में याद रखिएगा, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। मुंबई मेट्रोपॉलिटन बच्चा आपका regional development authority MMRDA infra project को किस बैंक ने 545 मिलियन यूरो का फंड दिया है? अभी रिसेंटली दिया गया आपका, यानी कि चार हजार सात सौ सड़सठ करोड़ रुपए का फंड दिया गया किस बैंक के द्वारा? तो वो बैंक होगा आपका कौन सा, यानी कि आपका समझो K F W bank. K F W bank के द्वारा क्या दिया गया आपका, तो पांच, यहां पर किसकी कितने बात करें हम लोग, 545 मिलियन यूरो दिया गया। यह आपका चार हजार सात सौ।
सड़सठ करोड़ रुपए तक का यहाँ पर किसके लिए, विकास के लिए एक लोन के तौर पर दिया गया, डेवलपमेंट के लिए। चल देखेंगे हम लोग जर्मन, जर्मन बच्चा आपका जर्मन स्वामित्व वाला ये बैंक आपका जिसका नाम क्या है, के डब्ल्यू एफ। के डब्ल्यू एफ आपसे पूछा जाएगा तो इसका जो पेरेंट और कंट्री है वो कौन सी होगी, जर्मनी होगी, ठीक है। जर्मनी के द्वारा दिया गया किसे, तो ये दिया गया मुंबई महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण को 545 मिलियन का अभी मदद के तौर पर नहीं दिया गया, ये लोन के तौर पर दिया गया विकास के लिए, समझो चलेगा। नेक्स्ट चलेंगे अगले क्वेश्चन पर, नई पुस्तक your best day in today क्या दिया गया, who is the author of new book your best day in today, your best day in today यानी कि आपका सबसे अच्छा दिन आज, बिल्कुल बहुत बढ़िया, आपका सबसे अच्छा दिन आज होगा। चलिए तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, यहां पर राइट आंसर आएगा अनुपम खेर। अगर मैं आपसे पूछूं अनुपम खेर जी की ऑटोबायोग्राफी क्या है, इनकी आत्मकथा क्या है, तो ये आंसर आएगा कमेंट्स बॉक्स में। वो सभी स्टूडेंट जो इस वीडियो को देख रहे हैं, इस क्लास को लाइव देख रहे हैं, नहीं पता कमेंट्स बॉक्स में बाद में सर्च करके आंसर दीजिए। कब? जब आपकी स्ट्रीमिंग समाप्त हो जाती है उस समय पर आंसर दीजिएगा। मैंने बताया आपको अनुपम खेर जी की आत्मकथा मैंने आप लोगों को बताई हुई है कि उनकी आत्मकथा को किस नाम से जानते हैं, ऑटोबायोग्राफी किस नाम से जानी जाती है, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले को। दिग्गज अभिनेता अनुपम खेर ने शनिवार को अपनी नवीनतम पुस्तक क्या किया, your best day is today को क्या किया गया आपका अभी लॉन्च किया गया, ठीक। आगे बढ़ेंगे हम लोग, who has won the Paris Master 2020, 2020 title in the badminton. Badminton में पेरिस मास्टर 2020 का खिताब किसने जीता? तो आपने आंसर दिया अलेक्जेंडर ज़्वेरेव का नाम दिया गया, राफेल नडाल का नाम दिया गया पर, तो हम लोग आंसर क्या देंगे आपका, यानी कि सही आंसर बनेगा आपका सी, यहां पर डैनियल मेदवेदेव, ठीक है ना। ये किसके द्वारा जीता गया? डैनियल बच्चा आपका मेडवेदेव के द्वारा जीता गया, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर रूसी प्लेयर है, ये कहां का आपका बैडमिंटन प्लेयर है। तीन चीजें यहां से क्वेश्चंस पूछेगा, आपसे पूछा जाएगा कि ये खिताब किसके द्वारा जीता गया। आपसे क्या पूछेगा कि यहां पर पेरिस मास्टर 2020 का खिताब किसने जीता, पहला सवाल। दूसरा सवाल कि रिसेंटली डैनियल बच्चा आपका मेदवेदेव का नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो ये किस खेल से संबंधित है, दूसरा सवाल। तीसरा सवाल, ये कौन सी कंट्री, अभी रिसेंटली न्यूज में आपने इनका नाम सुना नवंबर 2020 में, कौन से देश को रिप्रेजेंट करते हैं, तो आपने बताया सर ये रसिया को रिप्रेजेंट करते हैं, किसको, रूस को। तीन क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं तीन तरीके से, बस एक ही तरीके से याद रखिएगा, बिल्कुल आपका एग्जाम में सही क्लिक होगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन दिया गया, हर साल किस तारीख को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया जाता है?
यहां पर पूछा गया आपका on which date of the National Legal Service Day in the celebrate every year. प्रत्येक साल राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है आपका 9 नवंबर को, और 9 नवंबर को ही उत्तराखंड स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। कल भी बताया था कि 9 नवंबर को उत्तराखंड स्थापना दिवस के रूप में भी आप लोग सेलिब्रेट करते हो, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे। राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस के बारे में अगर मैं बताऊं आपको तो पूरे भारत में हर साल 9 नवंबर को मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसी दिन भारतीय कानूनी सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987, 87 को अधिनियमित कर दिया गया था। इसी कारण से यानी कि आपका ध्यान दीजिएगा Indian Legal Service Authority Act 1987 जो कि आपका क्या हो गया था, कानून के तौर पर बन गया था। कब? 9 नवंबर 1987 में। जिस कारण से इस दिन हम लोग प्रत्येक वर्ष क्या मनाते हैं, राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। आगे आंसर समझ में चलेगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर रेडियोलॉजी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर साल को अंतरराष्ट्रीय स्तर पर रेडियोलॉजी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता होगा? तो ये मनाया जाता है हमारा कब आपका 8 नवंबर को मनाया जाता है। नवंबर मंथ में अगर मैं आपसे पूछूं आपका आंसर आना चाहिए, प्रत्येक वर्ष 26 नवंबर को हम लोग किस दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं? प्रत्येक वर्ष 11 नवंबर को किस रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं? दोनों क्वेश्चंस आपका जो भी समझो, जो भी आंखें इस वीडियो को देख रही है उनकी मैं बात कर रहा हूं। जो लाइव है तो वो लाइव आंसर दीजिएगा, और जो बच्चे इसे ऑफलाइन देखते हैं जिनकी नींद थोड़ा देर में खुलती है तो वो याद रखेगा इस वीडियो का आंसर आप लोग कमेंट्स बॉक्स में देंगे। उससे क्या पता चलता है कि आप लोगों की नींद तो लेट में नहीं खुली, लेकिन आप वीडियो को उसी तरह से वॉच करते हो एक डेडिकेटेड स्टूडेंट की तरह। ठीक है, चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस पर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया जाता है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने ओ आर ओ पी प्राप्तकर्ताओं की संख्या सबसे अधिक है? वन रैंक वन पेंशन, समझो वन रैंक वन पेंशन की बात की जाए प्राप्तकर्ताओं की संख्या सबसे अधिक है, तो ये कौन सा आपका, तो याद रखेगा अपना कौन सा राज्य होगा, तो यहां पर बी यानी कि C and D, Punjab and Uttar Pradesh, one rank one pension, ठीक है ना, यहां पर दिया गया उत्तर प्रदेश और पंजाब में ओ आर ओ पी की प्राप्तकर्ताओं की संख्या सबसे अधिक है, सबसे बच्चा उल्लेखनीय है। सैन्य कर्मियों ने जिन्होंने 30 जून 2014 तक बच्चा इस्तीफा दे दिया था वो इसके अंतर्गत आते हैं, वन रैंक वन पेंशन के अंदर। ठीक चलेगा। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की स्थापना कब की गई थी? एनआईसी National information centre, national information centre की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऐसा सवाल यदि एग्जामिनर पूछे तो हमारा आंसर क्या आएगा? तो आपने आंसर दिया सर ये कब हुआ था? 1900 लगभग लगभग बच्चा आपका एनआईसी की स्थापना आपका 1975 में तो अथॉरिटी बनती है कि भारत में, ठीक है, और आपका कब होता है? 1976 तक इसकी स्थापना कर दी जाती है, ठीक है। तो वैसे ऑप्शन में दोनों नहीं होने चाहिए थे, तो यहां पर मैं अगर आपसे बात करूं दोनों ऑप्शन में रहेंगे तो 1976 आंसर दिया, क्योंकि ये आपका अनाउंसमेंट एनआईसी का पहले हो गया था 1975 में, ठीक है, कि 1975 में आपका एनआईसी नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर स्थापित होगा। लेकिन जब दोनों ऑप्शन में रहेगा तब 76 आंसर दीजिएगा। वैसे आपका क्योंकि ये पहले भी एग्जाम में पूछ चुका है और वहां पर आंसर 1975 दिया गया था। कंफ्यूजन है ना आपका, एक बार एक्ट बनता है और उसके बाद अगले वर्ष ये क्या होता है आपका पारित होता है। जैसे मैं आपसे पूछता हूं कि भारत में रेगुलेटिंग एक्ट किस वर्ष आया, तो आपने आंसर दिया सर 1773 में। लेकिन आपको पता है इसी रेगुलेटिंग एक्ट के तहत भारत में या कलकत्ता में फोर्ट विलियम या आपका क्या सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई। तो ये स्थापना कब हुई? तो 1700 आपका चौहत्तर में हुई थी। बस वही कहानी आपका, यहां भी वही कहानी है। तो इन दोनों डेटों को याद रखिएगा, जहां दोनों होंगे वहां छिहत्तर आंसर देना, जहां छिहत्तर नहीं होगा वहां आपका 75 आंसर बनेगा एनआईसी के लिए। चलेगा 1976 में एनआईसी बचा आपका, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। किस देश के चुनाव आयोग ने अंतरराष्ट्रीय आवासीय चुनाव आगंतुक कार्यक्रम को आयोजित किया? यहां पर दिया गया the election commission of the which country has organised international virtual election visitor programmes. ये देखिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। International virtual election visitors programme किस देश ने होस्ट करा? तो हमारे पास ऑप्शन रखे गए आपका, तो यहां आंसर आएगा वो कौन सा है, तो वो देश कौन सा है? इंडिया है। अब यहां से बार-बार मैं आपको बताता हूं, आज समय आ गया पूछने का, समझ लो जो जो क्वेश्चंस मैं यहां से पूछूंगा आप लोग आंसर देते रहोगे एक अच्छे स्टूडेंट की तरह। पहले तो आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, जिसकी बात करेंगे हम लोग, निर्वाचन आयोग। आप जानते हैं कि क्वेश्चंस क्या-क्या रहेगा, कई सारे बच्चों ने टाइप भी कर दिया हो कि कौन-कौन से क्वेश्चन यहां से सर पूछने वाले। पहला सवाल, भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई? Election commission of India establish कब हुआ? इसका आंसर देंगे कमेंट्स बॉक्स में।
दूसरा सवाल, दूसरा सवाल देखेगा, आप लोगों को पता है कि ये इलेक्शन कमीशन क्या आपका गवर्नमेंट बॉडी है, क्या है बच्चा आपका संवैधानिक संस्था है, ये क्या आपका कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से पार्ट के अंदर दिया गया, कौन से भाग में दिया गया, समझ लो। यहां पार्ट पूछा आपसे, यहां मैंने एस्टेब्लिशमेंट पूछा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, निर्वाचन आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है, समझ लो। यानी कि यहां पर क्या पूछा गया आपका अपॉइंटमेंट की बात, यहां पर नियुक्ति की बात, नॉमिनेट की बात करूंगा मैं। चलो, उनके नामित किसके द्वारा किया जाता है या उन्हें यहां पर अपॉइंट किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है। तीसरा चौथा क्वेश्चन क्या बनेगा हमारे यहां से कि इनका अगर निर्वाचन आयोग है तो मुख्य निर्वाचन आयोग का कार्यकाल कितना होता है। यहां टर्म्स पूछा चीफ इलेक्शन कमिश्नर का। पहला सवाल आपने जिन जिन बच्चों ने 25 जनवरी 1950 आंसर दिया उनका बिल्कुल सही आंसर, ठीक है ना, उनका बिल्कुल सही आंसर है आपका, ठीक। दूसरा क्वेश्चन मैंने आपसे क्या कहा था कि यहां पर अगर हम लोग जो चार क्वेश्चन आपसे पूछे गए उन चारों को मैंने कई बार आपको समझाया हुआ है कि कौन से भाग में, तो आपने भाग आंसर दिया सर ये भाग 15 में दिया गया, आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक इसकी व्यवस्था दी गई, समझ लो 329 तक क्या दी गई आपका निर्वाचन आयोग की व्यवस्था दी गई। नॉमिनेशन की बात की जाएगी तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को चुना जाता है। ये कितने समय के लिए, 6 और पैंसठ जो भी पहले हो, 6 और पैंसठ जो भी पहले हो वही निर्वाचन आयुक्त का बच्चा क्या होता है हमारा कार्यकाल होता है। तो सभी आंसर आप लोगों ने सही आंसर दिए होंगे। चलेगा आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 31 की ओर। किस भारतीय राज्य ने प्रवासी पक्षियों को विशेष रूप से बच्चा आपका अमूर बाजों के शिकार के खिलाफ चेतावनी जारी करी? अभी रिसेंटली अभी यहां पर देखिएगा, which Indian state has the issue warning against hunting, आपका क्या है आपका जो समझ जो माइग्रेटरी आपका बर्ड है, स्पेशली अमूर बच्चा आपका फाल्कॉन्स की बात की गई, तो याद रखिएगा वो कौन सा राज्य होगा अपना, तो त्रिपुरा। त्रिपुरा स्टेट के द्वारा अभी ये क्या किया गया आपका एक यहां पर नोटिफिकेशन जारी किया गया, समझो यहां पर वार्निंग जारी की गई, एक तरह से वार्निंग दी गई, ठीक है। तो अगर हम लोग त्रिपुरा की बात करेंगे तो त्रिपुरा स्टेट के बारे में आपका जानने बहुत जरूरी है, ठीक है। त्रिपुरा स्टेट आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है, समझो अगर मैप के अकॉर्डिंग बताएं हम लोग तो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा आपको त्रिपुरा स्टेट। त्रिपुरा भारत के कितने राज्यों के साथ सीमा साझा कर रहा है, तो इधर से हमें कौन सा दिख रहा है, मिजोरम।
इधर से मुझे मिजोरम दिख रहा है और दूसरा राज्य मुझे यहां से कौन सा दिख रहा है जिसके साथ सीमा साझा कर रहा है, वो अपना असम राज्य। देखिएगा आप लोग भी मैप में जरूर देखिएगा, कई बार अगर मैं गलत बता रहा हूं, वैसे गलत तो नहीं बताऊंगा, प्रैक्टिस बता पढ़ाते पढ़ाते इतना समय हो गया या इन चीजों को पढ़ते पढ़ते, क्योंकि देखो इंटरेस्ट होगा जिस बच्चे को तो उसे याद भी रहेगा। कई बार सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि इतनी चीजें याद करेंगे तो क्या फायदा, इसका फायदा ये होगा कि आपकी नौकरी लग जाएगी, समझ रहे हो, जिसके लिए आप लोगों के घर वालों ने आपके लिए इतना सपना देखा हुआ है, जिसके लिए आपको बाहर भेजा हुआ है, उससे क्या फायदा होगा, आपकी नौकरी लग जाएगी। इसलिए पढ़ो, मैं तो यही कहूंगा पढ़िएगा, बस तरीका अपना ढूंढिएगा जिससे कि आपका सिलेक्शन होता है। आपका दो घंटे पढ़ने में सिलेक्शन होता है, तीन घंटे पढ़ने में सिलेक्शन होता है, तो उतना ही पढ़िएगा, ठीक है। लेकिन आप लोगों को अगर इस समंदर में कूदे हो तो अब इससे बाहर भी आप ही निकलोगे। बाहर निकलने का मतलब समझ रहे हो कि इससे जॉब जब लगेगी तो आपकी ही लगेगी। और एक अगर जो बच्चा रेगुलर तैयारी करेगा हंड्रेड एंड वन परसेंट है, एक दिन उसकी चार चार जॉब लगने वाली है। उस दिन उनके पास ऑप्शन होगा, उस दिन एग्जामिनर ऑप्शन नहीं देगा, आपके पास ऑप्शन होगा कौन सा आपके घर के नजदीक है और कहां आपको अच्छी फैसिलिटी मिलती है। देखिएगा आप लोग, ठीक, जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके साथ होगा, ठीक है। चलेगा, अब यहां पर हम लोग बात करेंगे त्रिपुरा के बारे में। त्रिपुरा के बारे में जो क्वेश्चंस मुझे अब तक देखने को मिले एग्जाम में, पहला सवाल, पहला सवाल पूर्वोत्तर में ऐसा राज्य जो तीन ओर से, या भारत का ऐसा राज्य जो तीन ओर से एक ही देश से घिरा हुआ है, तो वो त्रिपुरा है। पहला सवाल, यानी कि तीन ओर से, यहां से भी आपको क्या दिखेगा, बांग्लादेश दिखेगा, यहां से भी आपको बांग्लादेश दिख रहा है, और इस पूरे छोर में आपको क्या दिख रहा है, बांग्लादेश दिख रहा है, ठीक है। दूसरा यहां पर सवाल जो देखने को मिलता है मुझे, वो कौन सा मिलता है, तो वो मिलता है आपका रुद्र सागर लेक। रुद्र सागर लेक भारत के कौन से राज्य में है, तो रुद्र सागर रट दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। रुद्र सागर लेक अपने कहां पर है, त्रिपुरा के अंदर है। और त्रिपुरा ऐसा स्टेट आपका, त्रिपुरा में जो जनजाति आपकी निवास करती है उसे विशेष दर्जा प्राप्त है। यहां पर जो भी आपका ट्राइब एसटी बचा, शेड्यूल ट्राइब्स जो आपका यहां पर निवास करती है उन्हें विशेष दर्जा प्राप्त है। किसके तहत, छठवीं अनुसूची के तहत। समझो, छठवीं अनुसूची के तहत उन्हें विशेष दर्जा प्राप्त है। बताया था ना ए टी, समझ लो ए टी एम स्क्वायर, या आप लोग जिस तरह से भी याद होता है ए टी एम एम करके बताया था। ए टी एम का मतलब असम को प्राप्त है, त्रिपुरा को प्राप्त है, मेघालय को प्राप्त है, और किसे, मिजोरम को छठवीं अनुसूची में क्या दी गई, जगह दी गई। और इस वर्ष ये क्वेश्चन आने वाले छह महीने साल भर में क्यों पूछा जाएगा, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश ने भी बिल पास करा है कि हमें क्या करेगा, हमें छठवीं अनुसूची में रखिएगा, समझ रहे हो। तो ये चीज आपका यहां से पूछ सकता है। बाकी अन्य चीज आपको पता हो, कैपिटल, तो कैपिटल बता देता हूं बच्चा आपका अगरतला, अगरतला इसकी राजधानी हो गई त्रिपुरा की, क्या है, अगरतला, ठीक है। तो इतनी चीज समझ में आ गई। इसके बाद भी आप लोगों को लगता है कि और चीजें हमें जानना चाहिए तो आप लोग अपने हिसाब से मैप उठाइएगा, सर्च करिएगा, ठीक है। चलेगा, क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे। कौन सा भारतीय शहर नवंबर 2020 के महीने में वर्चुअल टेक समिट की मेजबानी करने के लिए तैयार है? क्या दिया गया आपका, which Indian city set up the host virtual technical summit. समझ लो जो टेक्नोलॉजी पर आधारित आपका सम्मेलन होगा तो मंथ जो नवंबर 2020 में, तो वो हमारा शहर कौन सा है? ये शहर होगा हमारा बंगलुरु शहर, बेंगलोर। अब बेंगलोर को आपको इलेक्ट्रॉनिक सिटी हो गया, भारत की इलेक्ट्रॉनिक सिटी कौन है, तो आपकी कौन सी, बेंगलुरु, समझ लो इलेक्ट्रॉनिक सिटी के नाम से। बेंगलुरु के बारे में आपको मैंने एक सबसे महत्वपूर्ण बताया था, ये कर्नाटक की कैपिटल तो है, लेकिन भारत में एकमात्र आपका तितली उद्यान, बटरफ्लाई आपका नेशनल पार्क कौन सा है, तो इसका नाम आपने बताया सर कौन सा है, बन्नेरघट्टा। याद आ रहा आपको, बन्नेरघट्टा करके याद रखना, बन्नेरघट्टा आपका जो क्या आपका नेशनल पार्क है, ये भारत में मात्र एक क्या है आपका तितली उद्यान है। और ये तितली उद्यान कहां पर है हमारा, बेंगलुरु शहर के अंदर है। रिसेंटली एक आपका तितली की प्रजाति बैंडेड, याद रखिएगा तितली की एक प्रजाति जो एक आपका वैरायटी देखने को मिली, चर्चा में मिली न्यूज में, उसका नाम क्या था आपका, बैंडेड टिट। और बैंडेड टिट कहां पर आपका, याद रखिएगा वो किसकी प्रजाति है, वो एक तरह से तितली की प्रजाति है। जैसे हम लोग अल्फांसो कहते हैं आम का, जामुना परी की बात करते हैं हम लोग, वो जामुना परी किसके बच्चा, बकरी का है, ठीक है। उस पास भी ना हम लोग ऊन की बात करते हैं तो ये क्या होता है आपका, जो कश्मीरी भेड़ होता है आपका, ठीक। उसी तरह से आपका वेंडेड टिट क्या है, तो ये तितली की एक प्रजाति है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे वन लाइनर की ओर, जो कि आपका प्रीवियस क्लास में आपने देखा। तो सभी लोग तैयार हैं वन लाइनर के लिए, सभी स्टूडेंट यहां पर तैयार हैं वन लाइनर के लिए, ठीक है। तो आंसर देते रहेंगे, जिन जिन क्वेश्चनों को मैं आपसे पूछता रहूंगा तो आंसर देते रहिएगा, समझ लो, आंसर देते रहेगा और अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। मैं आपके कमेंट्स तो नहीं देख पाता हूं, लेकिन वन लाइनर में जरूर कमेंट्स देखूंगा, जिससे कि एक बॉन्डिंग बने रहेगी ना आप और हमें एक भरोसा बने रहेगा, क्योंकि एक्साइटमेंट रहता है। देखिएगा जैसे क्लासरूम में आपने देखा होगा, जिस भी बच्चे को आंसर आता है तो वो कम से कम अपना नाम तो सुनना चाहता ही है, ठीक है। तो जो भी मैं क्वेश्चन पूछूंगा कोशिश करूंगा, मैं नाम इसलिए नहीं लेता हूं क्योंकि बाद में अगर आप वीडियो देखोगे तो आप डिस्टर्ब हो जाओगे, इसलिए नाम नहीं लेता हूं। चलेगा, तो पहले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे।
पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया कि फेसबुक ने किस वैश्विक खेल महासंघ के आधिकारिक पेज को अपने बच्चे यहाँ पर वेबसाइट, अपने सोशल मीडिया साइट से हटा दिया। फेसबुक ने कभी अभी आपका क्या करा, आपसे पूछता है कि नवंबर 2020 में Facebook has deleted which global sporting federation official page. Facebook ने किस वैश्विक खेल का, आप लोग कमेंट्स बॉक्स में आंसर दीजिएगा। तो जिन बच्चों ने आंसर दिया यहां पर किसका, आईएसएसएफ यानी कि international shooting sports federation, international shooting sports federation का अभी जो ऑफिशियल पेज है किन्हीं कारणों से फेसबुक के द्वारा हटा दिया गया। ठीक है, तो आपको नवंबर 2020 की खबर होगी, हो सकता है बाद में आपका दोबारा जोड़ दिया हो, लेकिन ये खबर तो बनी आपका, याद रखेगा। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। यहां पर क्या दिया गया आपका, अस्ट बैंक ओपन सत्र का अपना पांचवां एटीपी खिताब किसने जीता? तो ये जीता गया आपका कौन सा बच्चा आपका, एंड्रेव आपका रुबलेव के द्वारा जीता गया। कल बताया था आप लोगों को इसके बारे में। ठीक है, ये क्वेश्चन हम लोग कल भी पढ़ चुके थे। अगला क्वेश्चन, किस मैसेजिंग प्लेटफॉर्म ने भारत में अपना यूपीआई पेमेंट फीचर लॉन्च किया है? आपके सामने क्या दिया गया, Which messaging platform has the launch its on the UPI payment feature in India? तो भारत में किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ये क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो आपका आंसर क्या आएगा, फेसबुक या आपका मैसेंजर समझो। तो यहां पर हम लोग किसकी बात करेंगे, व्हाट्सएप ऐप की बात करेंगे। व्हाट्सएप ने अपना यूपीआई, यूपीआई आपका क्या होगा बच्चा, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। यूपीआई की स्थापना भारत में किस वर्ष हुई, यूपीआई की शुरुआत भारत में किस वर्ष हुई? एक आंसर तो आप ये दोगे। दूसरा देखेगा व्हाट्सएप आपका किसका, अब, अब तो किसके पास चला गया, फेसबुक के पास चला गया ना। फेसबुक बच्चा समझो आपका पेरेंट कंपनी है, व्हाट्सएप भी अभी चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन दिया गया कि भारतीय सेना प्रमुख एम एम नरवणे को किस देश ने सेना के जनरल मानद रैंक से सम्मानित किया? यह सवाल मैंने आप लोगों को कल ही कराया था, याद आ रहा होगा आप लोगों को। तो यहां पर आपने आंसर दिया सर किसने करा, नेपाल के द्वारा दिया गया, भारतीय सेना प्रमुख, समझ लो। उसके बाद देखेगा नेपाल से जुड़े हुए क्वेश्चंस आपको मैंने पूछा यहां से कल बताया था, सार्क का मुख्यालय कहां पर है, यहां से मैंने पूछा था सैग, एस ए जी सैग यानी कि साउथ एशियन गेम का आयोजन 2019 में कहां पर हुआ, यह भी बताया था मैंने आप लोगों को। भारत और नेपाल के बीच में ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज, समझ लो यानी कि आपका सैन्य अभ्यास।
सैन्य अभ्यास भारत और नेपाल के बीच में किस नाम से जाना जाता है? उसके बाद आपसे मैंने यहां पर पूछा संगोली संधि, पूछा नहीं आपको बताया संगोली संधि के बारे में, समझ रहे हो, इसलिए मैं अभी पूछ रहा हूं आपसे, इनका आंसर देते रहेगा। संगोली संधि किस वर्ष हुई थी ये पूछा था, और उसके बाद पूछा था आपसे कि नेपाल भारत के कितने राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, या नेपाल के साथ भारत के कितने राज्य अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, ये भी मैंने आपसे पूछा था, ठीक है ना। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, संगोली संधि होती आपकी कब, 1815 में, और 1816 में यहां पर क्या होते बच्चे आपका जो नेपाली गोरखा थे उसे मानते हैं, ठीक है। उसके बाद सार्क की मैंने आपको बताया कि सार्क का मुख्यालय कहां पर आपका काठमांडू में, यह भी बताया था। सार्क का मुख्यालय कहां पर, South Asian Regional Corporation, South Asian Association आपका रीजनल कॉर्पोरेशन का मुख्यालय कहां पर है, काठमांडू। सैक गेम 2019 में होते हैं आपके कब, साउथ एशियन गेम जो आपका, तो 2019 में नेपाल की राजधानी काठमांडू और पोखरा के अंदर होता है, पोखरा वहां पर एक शहर है, इन दो शहरों में आपका आयोजित होता है। सैन्य अभ्यास भारत और नेपाल के बीच में जो आपका होता है उसे क्या कहते हैं आपका सूर्य किरण, उसे किस नाम से जानते हैं आप लोग, सूर्य किरण के नाम से जानते हैं। लास्ट टाइम पे उत्तराखंड के चौखुटिया, रानीखेत, इन जगहों पर हुआ था आपका, पिथौरागढ़ आपका झूलाघाट वाला एरिया में, ठीक है। तो ये अभी वहां पर आयोजित हुआ था। उसके बाद मैंने आपसे एक क्वेश्चन और पूछा था, तो उसका आंसर आप लोगों ने कमेंट्स बॉक्स में दे दिया होगा। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, एसबीआई कार्ड की साझेदारी में किस डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म ने अपने प्लेटफॉर्म पर क्रेडिट कार्ड लॉन्च किए हैं? अब देखिएगा which digital platform यहां पर क्या दिया गया, which digital platform आपका, ठीक है, payment platform is the partnership with SBI card has launch credit card on the its platform. तो किसने करा आपका ऐसा, तो ऐसा किया गया किसके द्वारा, पेटीएम के द्वारा किया गया। पेटीएम और एसबीआई के बीच में अभी एक समझौता हुआ है, समझ लो, तो पेटीएम और SBI State Bank of India के बीच में। नेक्स्ट बढ़ेंगे, किस बैंक ने रमेश लक्ष्मी नारायण को अपना अगला मुख्य सूचना अधिकारी, हर एक, एक बॉडी का क्या होता है आपका सूचना अधिकारी होता है। जैसे आप लोग आरटीआई लगाते हो तो संबंधित सूचना अधिकारी आपकी अपील को सुनता है या आपके द्वारा मांगी गई सूचना को आप तक पहुंचाता है, ठीक है। चलेगा, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, एचडीएफसी बैंक, बिल्कुल एचडीएफसी।
नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। बोर्ड ऑफ बच्चा इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन में सर्वसहमति से किसे चुना गया? आईडीएफ। तो आईडीएफ में किसे चुना गया आपका? दिलीप रथ को चुना गया। किसे चुना गया? दिलीप रथ को, board of international dairy federation में। और ये वर्तमान समय पर डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड में भी है। डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का मुख्यालय कहां पर है? तो ये अपने करनाल के अंदर है। समझो ये वर्तमान समय पर भारत, भारतीय जो डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है उसके अंदर भी सदस्य है, ठीक है, तो याद रखेगा। और जो डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है भारत के अंदर उसका मुख्यालय कहां पर है आपका? करनाल, जो कि 1970 में डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना होती है। कहां पर? हमारे करनाल के अंदर, यानी करनाल हरियाणा के अंदर है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे, जुगलबंदी the BJP before Modi. Book का टाइटल क्या दिया गया? जुगलबंदी। समझो, who is the author of book title Jugalbandi, और पूरा का पूरा नाम क्या दिया गया आपका बुक का? The BJP before Modi. तो यहां पर इसका ये बुक किसके द्वारा लिखी गई? तो कल ही पढ़ा था हमने ये क्वेश्चंस भी, आपने आंसर दिया सर विनय सीतापति के द्वारा ये बुक लिखी गई, जुगलबंदी। याद रखेगा the BJP, समझो बिफोर मोदी। और याद रखिएगा आपका, आपसे एक सवाल भी पूछा गया था। क्या सवाल पूछा गया था? कि वर्तमान समय पर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है? ये सवाल अभी आपका यानी डीडीए के अंदर पूछा गया था, या आपका किसी एक एग्जाम में तो पूछा, तीन एग्जाम हुए ना अभी आपका, एक सीएचएसएल का हुआ था आपका, एक कौन सा हुआ था हमारा डीडीए का एग्जाम हुआ, और SSC जेई का हुआ था। इन तीन में से किसी एक में पूछा गया था। तो वर्तमान समय पर बीजेपी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है जेपी नड्डा, जगत प्रकाश नड्डा, मैंने आपको बताया भी था कि हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं। अगर पूछ ले आपसे तो हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं, ये भी बताया था, है ना। चलेगा, आगे दिया गया कि किस राज्य के पर्यटन ने वर्ल्ड ट्रेवल मार्ट लंदन पुरस्कार जीता है? तो कौन से राज्य ने? Which state tourism has won the world travel mart London award जीता है? तो ये अपने कौन से राज्य ने जीता है? तो आपने आंसर दिया सर अपने केरल राज्य के द्वारा जीता गया। किसके द्वारा जीता गया? अभी मैंने आप लोगों को बताया था, समझो यहां पर आपको दो राज्यों में डाउट होगा, वो दो राज्य कौन कौन से हो सकते हैं? केरल हो सकता है या उत्तर प्रदेश हो सकता है। तो उत्तर प्रदेश को आप लोग यहां पर आगे बढ़ेंगे। हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये तो हमारा अब एक रटा रटाया क्वेश्चन हो गया। हॉर्नबिल को हम लोग कितनी बार पढ़ चुके हैं, तो यहां गलती की गुंजाइश नहीं बनती है। नागालैंड, नागालैंड से आपको दो तीन पॉइंट बताए। एक तो मैंने आपको बताया था अफस्पा, अफस्पा की फुल फॉर्म कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेजिएगा। अफस्पा की फुल फॉर्म।
A F S P A AFSPA की फुल फॉर्म कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा। नागालैंड को अगले छह महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित करने के बाद वहाँ पर अफस्पा छह महीने के लिए बढ़ा दिया। ठीक है? तो ये अफस्पा होती क्या है, जिसमें आर्मर्ड फोर्सेस को कुछ स्पेशल पावर दिया जाता है, जिसमें शक के आधार पर, यानी आप कहीं पे झुंड बनाकर अगर बैठे हो, झुंड बनाकर आप लोगों तो आपको बिना किसी बच्चा वारंट के आपको गिरफ़्तार भी किया जा सकता है, या आपके मूल अधिकार वहाँ पर कम हो जाते हैं, जो आपको अधिकार दिए गए वो कम हो जाते हैं, ठीक है? तो याद रखना, armoured forces special power act कहा जाता है आपका इसे, अफस्पा, ठीक है? और बाकी मैंने आपको बताया था कि इसकी आधिकारिक भाषा क्या आपका अंग्रेज़ी आधिकारिक भाषा है, नागालैंड की हॉर्नबिल त्योहार आपका हो गया। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया कि किस भारतीय अक्षय ऊर्जा कंपनी ने हाइड्रोजन वैल्यू चेन पर इटली के साथ समझौता करा है, तो वो कौन सी होगी आपका ग्रीन को, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, किस वर्ष तक विश्व स्वास्थ्य संगठन ने औद्योगिक रूप से उत्पादित जो आपका ट्रांस या वसा को खत्म करने का लक्ष्य रखा हुआ है, तो किस वर्ष तक की बात की जा रही है आपका 2023 तक की बात की जा रही है, ठीक है। कब तक की बात की जा रही है बच्चे आपका, तो 2023 तक की बात की जा रही है। तो ये थे हमारे आज के महत्वपूर्ण सवाल जो आपको यहाँ पर बताए गए। और इसके बाद आप लोगों का डेली, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम लोग इवनिंग में 5 बजे आपकी REASONING क्लास चलती है और रात में 9 बजे आपका एग्जाम 2020 चलता है। तो एग्जाम 2020 में आज हमारा जो सब्जेक्ट रहेगा वो रहेगा आपका पॉलिटी। समझो इंडियन पॉलिटी हमारा मंडे को होता है, तो मंडे को कल मिस हो गया था, तो इस वजह से आज आपका वो क्लास होगा। पॉलिटी में हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री से लेकर कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली, असेंबली से लेकर आपका क्या आएगा पार्ट, आर्टिकल और आपके क्या होगा भाग एक भाग दो के बारे में कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, और नहीं भी मिलेगा तो मैं आपको समझा दूँगा, समझो कि यहां से क्या क्वेश्चंस आपके बनते हैं। तो आप अपने एंड से अब कुछ इस तरह से किया जाएगा कि मैं आपको पहले ही टॉपिक दे दूं और उसमें मिसलिनियस भी आपका ध्यान दीजिएगा। बहुत सारे बच्चे हमारे एनटीपीसी वाले हैं, बहुत सारे बच्चे हमारे 11 दिसंबर को बिहार स्टेट से जो बिलोंग करते हैं, 11 दिसंबर को जिनका एग्जाम है, तो वो बच्चे भी है, तो उनके लिए आपको कम से कम 10 से 15 या 20 क्वेश्चन मिसलिनियस है जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो बच्चे आज के क्लास को मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूं। आशा करता हूं कि आपको चीजें समझ में आ रही होगी। आप सभी लोग क्लास को शेयर भी करेंगे और जो स्टूडेंट चैनल से नया जुड़ा है चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आगे एक हम लोग बच्चा नई एनर्जी के साथ कुछ नई चीजों के साथ आपके साथ दोबारा से जुड़ेंगे, यानी कि आपके साथ, ठीक है। और रेगुलर आप लोगों के साथ बच्चा हम लोग डेली कुछ ना कुछ अपडेट के साथ हम लोग जो कि एग्जाम में पूछा जाता है कुछ नई चीज मैं अभी प्लान करने की कोशिश कर रहा हूं। ठीक, चलिए बच्चों आज की क्लास को यही समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे एग्जाम 2020 में, और उससे पहले इवनिंग में अंकित सर की क्लास होती है तो उस क्लास को भी आप लोग जरूर फॉलो करिएगा। ठीक, तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।